bible कहता है कि एक दिन ऐसा हुआ कि यूसुफ पोतीपर के घर में पहुंचता है और जब पोतीपर के घर में पहुंचता है, पोतीपर देखता है कि सच में इस व्यक्ति के साथ परमेश्वर रहते हैं, क्योंकि जो भी ये व्यक्ति करता है ये समृद्धित होते चले जाता है। उसने इन चीजों को देखा। bible कहता है कि उसने गवाही दी यूसुफ को और उसने कहा कि सच में तुम्हारे साथ तो परमेश्वर रहता है, इसलिए जो भी चीज तुम करते हो उसमें तुम सफल हो जाते हो। लेकिन उसके दूसरे ही क्षण में लिखा गया है कि उसकी पत्नी उसे कहती है कि जिस इब्रू दास को आपने लाया है वह व्यक्ति मेरे साथ गलत करना चाहता था। अब उस, वो भूल गया कि उसने गवाही क्या दी थी। मालूम ऐसे क्यों उसके साथ हुआ? जब मैं कुछ चीजों को पढ़ रहा था तो मुझे एक चीज समझ में आई। उसने कहा कि यूसुफ, मेरा जो सिंहासन है उसको छोड़कर और मेरे पत्नी को छोड़कर बाकी सब चीज मैं तेरे अधीन कर देता हूं। और यूसुफ वहां पर परमेश्वर को दर्शाता है, बाकी सब चीज मैं तेरे अधीन में कर देता हूं। मुझे मालूम है कि मैं थोड़े से टॉपिक से बाहर जा रहा हूं, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं टॉपिक से बाहर नहीं हूं, मैं आपको समझाना चाहता हूं कि चीजें क्या है, कि क्यों हम फंस जाते हैं, समस्या कहां पर होती है हमारे से। जब उसने कहा कि मेरे, मेरा जो औहदा है, मेरा जो सिंहासन है और मेरी जो पत्नी है, उन चीजों को छोड़कर सारा चीज मैं तुम्हारे अधीन कर देता हूं, वही हमारी सबसे बड़ी समस्या हो जाती है। अगर उसने हर एक चीजों को उसके अधीन कर दिया होता कि आप चलाओ, तो कभी कोई समस्या नहीं होती, कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होता। लेकिन उसने उन चीजों को समर्पण करने से रोक दिया और कहा कि आप सभी चीजों पर राज्य करो, लेकिन ये चीज पर हम आपको अधिकार नहीं दे सकते। और वहीं पर उसके लिए शैतान ने फायदा उठाया और समस्या उत्पन्न कर दी। वो भूल गया कि उसने कुछ समय पहले ही अंगीकार किया था कि तुम्हारे साथ परमेश्वर है, और उसको जानने की जरूरत है अगर परमेश्वर इस व्यक्ति के साथ है तो यह व्यक्ति गलत नहीं कर सकता है। अगर परमेश्वर इस व्यक्ति के साथ है तो यह सही तौर पर मार्गदर्शन करेगा। अगर परमेश्वर इस व्यक्ति के साथ है तो यह व्यक्ति के द्वारा श्राप मेरे जिंदगी में नहीं आएगा, परंतु आशीष मेरे जिंदगी में आएगी। वो भूल गया जो उसने अंगीकार किया था, और वहीं पर शत्रु ने फायदा उठा लिया। जो चीजों को उसने समर्पण नहीं किया, उन चीजों का शत्रु ने इस्तेमाल किया उसके जीवन में समस्याएं लाने के लिए, उसके जीवन में परेशानी लाने के लिए। यूसुफ का कोई समस्या नहीं हुआ। यूसुफ जहां पर जाना चाहता था, परमेश्वर ने हर एक चीज का इस्तेमाल किया उसे वहां पर पहुंचाने के लिए जहां पर परमेश्वर ने योजना बनाई थी।